पैरों में पोलियो लेकर मां के साथ बेचता था चूड़ी, बन गया IAS ऑफिसर। हेलो दोस्तों, कहते हैं कि जहाँ जा है वहाँ राह है। जी हाँ, ऐसे ही कुछ कहानी है Ramesh Gholap की। MAHARASHTRA के सोलापुर के रहने वाले एक शख्स जो कभी मां के साथ चूड़ियां बेचकर अपना पेट पालता था, आज वो एक IAS ऑफिसर है। गरीबी और पोलियो से पीड़ित रमेश ने अपनी ज़िंदगी से कभी हार नहीं मानी और आज वह सबके लिए एक बड़ी मिसाल बन गए हैं। रमेश के पिता अपने पंचर की दुकान में चार लोगों के परिवार का किसी तरह से भरण पोषण करते थे। हालांकि ज़्यादा शराब पीने के कारण उनकी तबीयत खराब हो गई और उनको इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करना पड़ा। परिवार का गुजर बसर करने के लिए रमेश की मां ने आसपास के गांव में चूड़ियां बेचना शुरू किया। रमेश और उनके भाई इस काम में अपनी मां की मदद करते, लेकिन भगवान को शायद उनकी और परीक्षा लेनी थी, इसलिए रमेश के बाएं पैर में पोलियो हो गया। रमेश के गांव में पढ़ाई के लिए केवल एक ही प्राइमरी स्कूल था। रमेश को आगे की पढ़ाई करने के लिए उनके चाचा के पास बरसी भेजा गया। रमेश को पता था कि केवल पढ़ाई ही उनके परिवार की गरीबी को दूर कर सकती है, इसलिए वह दिल लगाकर पढ़ाई करने लगे। रमेश पढ़ाई में काफ़ी अच्छे थे। जब उनके पिता की मौत हुई तब वे बारहवीं की परीक्षा की तैयारी में जुटे थे। रमेश के परिवार की हालत ऐसी थी कि उन लोगों को के पास अपने पिता की अंतिम यात्रा में शामिल होने के लिए दो रुपये भी नहीं थे। किसी तरह से पड़ोसियों की मदद से पिता की अंतिम यात्रा में शामिल हो पाए। उन पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा, लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और अट्ठासी प्रतिशत अंक के साथ बारहवीं की परीक्षा पास की। बारहवीं के बाद उन्होंने डिप्लोमा किया और 2009 में शिक्षक बन गए। लेकिन रमेश यहाँ रुकने वाले नहीं थे। उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और IAS की परीक्षा की तैयारी में जुट गए। कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार उन्होंने साल 2012 में सिविल सेवा परीक्षा में दो सौ सत्तासी रैंक हासिल की। सफलता के बाद जब वे पहली बार अपने गांव पहुंचे तो गांव वालों की खुशी का ठिकाना नहीं था। ये थे इस तरह और success स्टोरीज़ के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।